नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। बात करने वाले हैं बाजार के अंदर बराबर हलचल आपको इस समय देखने को मिल रही है। दोस्तों आपको बताना चाहूँ कि दिवाली का शुभ अवसर है और जिस तरीके से 2021 के अंदर अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आया, तो अब आगे की तैयारी किस तरीके की करके चलें कि निफ्टी फिफ्टी की तरह हमारा भी पैसा ऊपर की तरफ ग्रोथ करता हुआ नजर आए। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि अपनी जो रणनीति है उसके अंदर हम थोड़े थोड़े चेंजेस अगर बाज़ार के अंदर करते चलेंगे तो कहीं ना कहीं हम लोग को एक तो संभलने में भी मदद मिलती नज़र आती है, दूसरा यह है कि पैसा भी हमारा इजीली मार्केट से बन जाता है। यहाँ पे देखा गया है कि काफ़ी सारे निवेशक इस तरीके के हुए हैं जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस या फिर छः महीने के नज़रिए से या फिर एक साल दो साल या फिर इससे ज़्यादा स्टॉक मार्केट के अंदर पैसा लगाते हैं और अच्छा खासा मुनाफा जो है उन्होंने अब तक कमाया है। दोस्तों आपको बताना चाहूँ कि कंपनी के फंडामेंटल भी चेंज होते रहते हैं। आपको कई बार बीच में बीच में देखने को मिलता है कि कुछ खबरें इस तरीके की दिखाई देती हैं कि जिसकी वजह से नेगेटिव प्रभाव हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिलता है और कुछ कंपनियां इस तरीके की हैं जिनके अंदर लगातार अच्छा खासा रुझान हमें पिछले कई सालों से देखने को मिल रहा है, चाहे वो दस साल हो चाहे बीस साल। अब अगर देखा जाए तो एक साल के नज़रिए में कौन कौन से शेयर्स के अंदर अच्छा खासा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। काफ़ी सारी खबरें इस साल हमें देखने को मिली जिसकी वजह से कहीं ना कहीं रुझान इन शेयर्स के अंदर हम लोग को अभी तक पॉजिटिव देखने को मिला है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं सबसे पहली कंपनी के बारे में। तो टाटा मोटर्स लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही। पिछले एक साल की बात करें तो दो सौ सत्तावन परसेंट के रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। दोस्तों आपको बताना चाहूँ कि लगातार जिस तरीके से इस कंपनी के अंदर खबरें हमें इस साल देखने को मिली हैं, तो देखिए अभी भी खबरों का बाजार लगातार गर्म है और ये शेयर हम लोग को और भी ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि लगभग दो सौ सत्तावन परसेंट के रिटर्न एक साल के अंदर बने हैं। तो अगर आप एक साल का नज़रिया इस कंपनी के अंदर रखें तो मुझे ऐसा लगता है कि कम से कम हंड्रेड परसेंट के रिटर्न तो इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिलना ही चाहिए। इसके पीछे जो कारण निकल कर आ रहा है वो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का सेगमेंट। ओवरऑल देखा जाए तो बहुत तेज़ी हमें उस सेगमेंट के अंदर इसलिए देखने को मिलेगी। आपने देखा होगा कि इन दिनों जो पेट्रोल है, डीजल है, उनकी कीमतें लगातार हम लोग को बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। अब देखिए कहीं ना कहीं जो आम पब्लिक है वो स्विच करेगी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर, तो जब इन सेगमेंट के अंदर स्विच करती हुई नजर आएगी तो फिर इन कंपनियों के अंदर हम लोग को तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि क्योंकि इनके जो व्हीकल्स हैं उनकी ओवरऑल सेल्स यहाँ पे बढ़ती हुई नजर आ सकती है। अभी हाल फिलहाल में लगभग सौ रुपये के आसपास आपको पेट्रोल डीजल की कीमतें देखने को मिल रही हैं, तो इसकी कीमतें कुछ स्टेबल जरूर होती हुई नजर आ सकती हैं, लेकिन बाद में इनके अंदर हम लोग को और भी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें बढ़ती हुई नजर आएंगी, तो खास करके उन कंपनियों के अंदर अच्छा खासा फ़ायदा होता हुआ नजर आने वाला है जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स कंपनियां बनाती हुई नजर आ रही हैं। तो टाटा मोटर्स आप अपने रडार पर रख सकते हैं, एक साल का नज़रिया रखते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि अच्छे खासे रिटर्न बनाने की ये कंपनी कैपेसिटी रखती है। चलिए अब बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। तो आपको बताना चाहूँ कि एक्साइड इंडस्ट्री लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही और जिस तरीके से लिथियम आयन बैटरी की आवश्यकता पड़ती हुई नजर आई, आपने देखा लिथियम आयन बैटरी की आवश्यकता इस समय दो जगह हमें प्रमुख रूप से दिखाई दे रही है। सबसे पहला तो ये है कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनके लिए बैटरी की पावर स्टोरेज की यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है। दूसरा ये है कि इन दिनों आपने देखा है कि जो सोलर से रिलेटेड कंपनियाँ हैं तो उसके लिए जो इलेक्ट्रिसिटी स्टोर के लिए, पावर स्टोर के लिए बैटरी की ज़रूरत पड़ने वाली है, तो खास करके उन कंपनियों को फ़ायदा होता हुआ नजर आएगा जो कि लिथियम आयन बैटरी बनाती हुई नजर आ रही हैं। इनमें एक्साइड इंडस्ट्री प्रमुख रूप से हमें इसलिए दिखाई दे रही है, प्राइस छोटा है और अगर देखा जाए तो स्पेस काफ़ी ऊपर का इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। दोस्तों अगर बात की जाए पिछले एक साल की तो लगभग नौ परसेंट की तेज़ी आपको शेयर के अंदर देखने को मिली। तो अगर एक साल का नज़रिया, अगले एक साल तक आप इस कंपनी के बारे में विचार करते हैं, होल्ड करते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि अच्छे खासे रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर भी देखने को मिल सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये भी बेहतरीन कंपनी है। नज़रिया अगर थोड़ा सा लंबा रखें तो अच्छा खासा मुनाफा आपको एक्साइड इंडस्ट्री के अंदर देखने को मिल सकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। तो info edge लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इस कंपनी का दिखाई देता है। प्रमुख रूप से अगर देखा जाए तो Naukri dot com, ninety nine acres dot com इसका ही प्लेटफॉर्म में दिखाई देता है। साथ ही में जीवन साथी डॉट कॉम। तो कहने का मतलब ये कि जो भी कंपनी आपको इस तरीके की दिखाई दे रही है जिनके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे क्या है कि पहले आप पैसे का पेमेंट करते हैं, उसके बाद में ये कंपनी हम लोग को सर्विसेज प्रोवाइड कराती है। तो देखिए इन कंपनियों का क्रेज भी हम लोग को लगातार बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो अगर आपका नज़रिया इस कंपनी के अंदर भी लगभग एक साल का या फिर उससे ज़्यादा का है तो अच्छा खासा मुनाफा आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। पिछले एक साल की बात करें तो लगभग 67 परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। इसी तरीके से अगर पाँच साल तक किसी ने ये शेयर होल्ड किया होगा तो लगभग पाँच सौ तिरसठ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न इस कंपनी के अंदर बन चुके हैं। तो अगर आप नज़रिया एक साल का रखते हैं तो आपको अच्छा खासा मुनाफा इस कंपनी के अंदर भी देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात करने वाले हैं अगली कंपनी के बारे में तो ट्राइडेंट लिमिटेड टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है और जिस तरीके से पिछले एक साल में ज़बरदस्त मुनाफा इस कंपनी से हम लोग को अब तक देखने को मिला, लगभग 416 परसेंट से ज़्यादा के भी रिटर्न इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। अच्छा खासा मूवमेंट स्टॉक के अंदर देखने को मिल चुका है। तो दोस्तों अगर आप इस कंपनी के अंदर भी नज़रिया थोड़ा सा लंबा रखते हैं तो मल्टी बैगर रिटर्न आपको इस कंपनी से भी देखने को मिल सकते हैं। आपको बताना चाहूँ कि लगातार ग्रोथ इस कंपनी के बिजनेस के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है और डेप्ट फ्री कंपनी है, कर्जा एक भी रुपए का इस कंपनी के ऊपर है नहीं। लगातार ग्रोथ और नतीजों के अंदर भी अच्छा खासा फेरबदल बराबर इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को भी आप अपने PRTFOLIO में शामिल कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के पर्पज से। अच्छा खासा मोमेंटम लगातार शेयर के अंदर देखने को मिल रहा है। तो बात करने वाले हैं अगली कंपनी के बारे में तो सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड। आपको बताना चाहूँ कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से बेहतरीन कंपनी मानी जाती है और अगर पिछले एक साल की बात करें तो लगभग 209 परसेंट के रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। तो दोस्तों आप इसे भी अपने PRTFOLIO में शामिल कर सकते हैं। अगले एक साल के अंदर तूफानी तेजी आपको इसी स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकती है। क्यों देखने को मिल सकती है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। अभी अगर देखे जाए तो पिछले जो एक साल के अंदर हम लोग को देखने को मिला, ओवरऑल जो डीमेट अकाउंट नए ओपन होते हुए नजर आ रहे हैं उनकी संख्या लगातार हम लोग को बढ़ती हुई नजर आ रही है। अब देखिए अगर संख्या लगातार बढ़ती हुई नजर आएगी डीमेट अकाउंट की, लोग निवेश करेंगे स्टॉक मार्केट के अंदर, तो यहाँ पे क्या होने वाला है कि जो आपके शेयर्स होते हैं वो C D S L, N S D L के अंदर जो है हम लोग को ट्रांसफ़र होते हुए नजर आते हैं। तो उसको जो सिक्योरिटी प्रोवाइड कराती है ये कंपनी है, जो डिपॉजिटरी कंपनी है, उसका चार्ज आपसे वसूलती है। तो कहने का मतलब ये कि ओवरऑल अगर यहाँ पे यूजर्स बेस लगातार बढ़ता हुआ नजर आएगा तो इन कंपनियों के अंदर भी हम लोग को ग्रोथ देखने को मिलेगी, ओवरऑल मुनाफा इनका बढ़ता हुआ नजर आने वाला है। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि अगर देखा जाए इंडिया के अंदर जो लोग स्टॉक मार्केट यूज़ करते हैं, नॉर्मली तो यही देखा गया कि लगभग पाँच परसेंट के आसपास हम लोग को निवेश करते हुए नजर आते हैं, या फिर ओवरऑल देखा जाए तो लगभग पाँच percent demat account stock market के अंदर हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। और अगर अमेरिका की बात करते हैं, इंडिया की स्थिति काफ़ी नाजुक है, पाँच परसेंट लोग ही दिखाई दे रहे हैं। और अगर अमेरिका की बात करें तो वहाँ पे ये रेशो आपको फिफ्टी परसेंट से ऊपर दिखाई देता है। तो ये संख्या आगे आने वाले कुछ सालों के अंदर बहुत तेज़ी के साथ में हम लोग को बढ़ती हुई नजर आएगी। तो इन कंपनियों के अंदर भी आपको अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो इस स्टॉक को भी आप लॉन्ग टर्म के नज़रिए के साथ में अपने PORTFOLIO में शामिल कर सकते हैं। multibagger रिटर्न आपको अगले एक साल के अंदर भी इस कंपनी के अंदर देखने को मिलेंगे। दोस्तों बात करने वाले हैं इंडिया के सबसे बड़े सरकारी बैंक के बारे में। भारतीय स्टेट बैंक लगातार चर्चाओं में रहा, पिछले एक साल के अंदर धुआंधार पैसा बरसा है। एक सौ छप्पन परसेंट से ज़्यादा की तेजी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिली। तो दोस्तों ये स्टॉक भी अपने PORTFOLIO में शामिल कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के हिसाब से multibagger रिटर्न इस बैंक के अंदर भी आपको देखने को मिल सकते हैं। आपको बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में इस बैंक के नतीजे डिक्लेयर हुए, नतीजों के अंदर अच्छा खासा रुझान देखने को मिला। क्यू टू के अंदर अच्छा खासा रुझान देखने को मिला, क्यू वन के अंदर अच्छी खासी तेजी हम लोग को देखने को मिली। इसी तरीके से पिछले साल क्यू फोर के अंदर अच्छा खासा रुझान देखने को मिला। तमाम ऐसे क्वार्टर्स हुए हैं जिनके अंदर इस बैंक के नतीजे हर बार हम लोग को अच्छे खासे दिखाई देते हैं। तो फिर ऐसी कंपनी के अंदर, ऐसे बैंक के अंदर क्यों ना निवेश किया जाए। कुछ ना कुछ अमाउंट आपका ऐसी कंपनियों के अंदर भी होना चाहिए जिनके हर बार नतीजे हम लोग को अच्छे खासे दिखाई देते हैं। शेयर के अंदर भी अच्छा खासा रुख ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा है। दोस्तों बात करने वाले हैं IT sector की दिग्गज कंपनी Infosys के बारे में। लगातार अच्छा खासा रुझान आपको इस कंपनी के अंदर अभी अब तक देखने को मिल चुका है। पिछले एक साल की अगर बात करते हैं तो लगभग पचपन परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिले। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से बेहतरीन कंपनी मानी जाती है। पिछले पाँच साल अगर किसी ने इस कंपनी के अंदर होल्ड किया होगा तो लगभग दो सौ पचास परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुके हैं। तो लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो लगातार चार्ट भी ऊपर की तरफ रुख करता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी बात यह है कि इस कंपनी के फंडामेंटल बहुत ही गजब के हैं। काफ़ी सारी खबरें इस साल इस तरीके की दिखाई दी कि जिसका पॉजिटिव रुझान हमें शेयर के अंदर देखने को मिला। तो अपने PORTFOLIO में इस कंपनी को भी शामिल कर सकते हैं, बशर्ते देखिए जितनी भी कंपनियां यहाँ पे बताई जा रही हैं इनके अंदर शेयर्स की संख्या कम से कम होनी चाहिए। ओवरऑल देखा जाए तो बीच में कई बार हम लोग को गिरावटें भी देखने को मिलती है, तो इतना पैसा होल्ड करें कि स्टॉक के अंदर अगर गिरावट देखने को मिलती है तो वापस से आप इसके अंदर क्वांटिटी ऐड कर सकें। अब बात करने वाले हैं पावर सेक्टर से जुड़ी कंपनी Tata Power. देखिए पिछले एक साल में multibagger रिटर्न इस कंपनी के अंदर बनते हुए नजर आए। शेयर के अंदर ऊपर के लेवल से कुछ हल्की गिरावट भी हम लोग को देखने को मिली। तो देखिए बहुत ही अच्छे खासे रिटर्न पिछले एक साल के अंदर इस कंपनी में देखने को मिले। तो नजरिया इस कंपनी के अंदर भी अगर आप लॉन्ग टर्म का रखते हैं, पिछले एक साल में अच्छा खासा मुनाफा, और अगर अगले एक साल की तैयारी करके चलें तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि कम से कम इससे आधे रिटर्न तो इस कंपनी के अंदर नॉर्मल मिल जाने चाहिए।
तो दोस्तों ये भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से बेहतरीन कंपनी मानी जाती है। multibagger रिटर्न इस कंपनी के अंदर देखने को मिलेंगे, फंडामेंटल लगातार मजबूत होते हुए नजर आ रहे हैं और पावर सेक्टर पर फोकस करके चलिएगा, अच्छा खासा रुझान आपको अगले एक साल के अंदर भी देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात करने वाले हैं ऑटो सेक्टर की दिग्गज कंपनी Ashok Leyland के बारे में। लगातार जिस तरीके से हलचल बराबर शेयर के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है, ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, फंडामेंटल मजबूत होते हुए नजर आ रहे हैं, कंपनी की सेल्स बढ़ते हुए नजर आ रही है, नतीजों के अंदर भी अब तक अच्छा खासा आउटलुक देखने को मिला। तो दोस्तों लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये भी कंपनी होल्ड करने वाली है, आपको अच्छे खासे रिटर्न अगले एक साल के अंदर इस कंपनी के अंदर भी देखने को मिल सकते हैं। तो नज़रिया थोड़ा लंबा रखें, अच्छा खासा मोमेंटम लगातार इस शेयर के अंदर हम लोग को दिखाई दे रहा है। तो अगले एक साल के लिए ये स्टॉक भी आप अपने PROTFOLIO में शामिल कर सकते हैं और अगर नज़रिया थोड़ा सा और लंबा रखते हैं तो अच्छा खासा मुनाफा आपको इस कंपनी के अंदर देखने को जरूर मिलेगा। तो बात करने वाले हैं अगली कंपनी के बारे में, तो बजाज फाइनेंस लिमिटेड। लगातार ये कंपनी भी चर्चाओं में रही है, multibagger रिटर्न इस कंपनी के अंदर आपको देखने को मिले। आपको बताना चाहूँ कि अगर आपका नज़रिया इस कंपनी के अंदर भी लॉन्ग टर्म का है, एक साल होल्ड करना चाहते हैं तो अच्छा खासा मुनाफा आपको इस कंपनी के अंदर भी देखने को मिल सकता है। आपको बताना चाहूँ कि पर ईयर लगभग अप्रोक्सीमेट मानकर चल सकते हैं कि चालीस परसेंट के आसपास सी ए जी आर इस कंपनी का निकल कर आता है। तो देखिए बहुत ही मजबूत स्थिति में ये कंपनी दिखाई दे रही है, चाहे कंपनी के फंडामेंटल आप उठाकर देखें, चार्ट पैटर्न गजब का है। साथ ही में जिस तरीके से पॉजिटिव खबरें आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिली, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अच्छा खासा प्रदर्शन ये कंपनी करती हुई नजर आ रही है, तो लॉन्ग टर्म में और भी ऊपर की तरफ शेयर का मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा। तो ये स्टॉक भी आप अपने PROTFOLIO में अगले एक साल के लिए या फिर आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं तो होल्ड करके रख सकते हैं। दोस्तों अगर आप नए हैं, Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.